Hello guys, welcome back to my channel DAAWAT. तो गाइस आज हम लोग ना इतना आसान सा दुनिया का सबसे आसान केक मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये केक बस मुंह में जाते ही जैसे घुल जाता है, एकदम कॉटन सॉफ्ट, रुई जितना सॉफ्ट। यहाँ पर आप लोग इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, जालीदार और स्पॉन्जी ये केक बनता है। और हाँ, आज हम लोग इसे बिना अवन के, बिना अंडे के बनाएंगे, बिल्कुल घर की ही सारी चीज़ें हम लोग इसमें यूज़ करेंगे। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर इसे लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले ना हम लोग यहाँ पर केक को बेक करने के लिए टिन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर कोई भी आप लोग इस तरह का स्टील का कुकर का डब्बा भी ले सकते हैं। आज मैंने यहाँ पर ये सेवन इंचेस का एल्यूमिनियम का टिन लिया है, उसे हम लोग तेल से ग्रीसिंग कर रहे हैं और इसके अंदर एक ना बटर पेपर भी हमने डाल दिया है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो थोड़ा सा ड्राई मैदा भी इसके ऊपर डस्ट कर सकते हैं। चलिए इसके बाद बैटर बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा कप पिसी हुई चीनी ली है और उसमें आधा कप हमने दही डाल दिया है। घर का नॉर्मल दही है, बस थोड़ा सा ना वो खट्टा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा खट्टा। तो दही और चीनी को हम लोग अच्छी तरह से दो तीन मिनट तक मिक्स होने तक फेंट लेंगे। इससे ना दही और चीनी अच्छी तरह से चीनी दही में मेल्ट हो जाएगी और ये बहुत ही बढ़िया से हमारे केक को फुलाने के लिए हेल्प भी करेगी। तो चलिए इसके बाद इसके ऊपर एक हमने छलनी रख दी है। छलनी में हम लोग सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल रहे हैं, जैसे कि एक कप मैदा डाल दिया है, करीबन 130 ग्राम के करीब मैदा है। वन टीस्पून हमने इसमें बेकिंग पाउडर डाल दी है, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा या खाने का सोडा, और बस चुटकी भर हमने इसमें नमक भी डाल दिया है। अगर आप इस केक को थोड़ा सा और ज़्यादा रिच बनाना चाहते हैं तो आप लोग इसमें one fourth cup milk powder भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें, मेरे पास आज नहीं थी तो मैंने यहाँ पर नहीं डाली है। लेकिन मिल्क पाउडर से जो केक बनता है ना उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा रिच आता है, तो आप लोग ज़रूर डाल सकते हैं। तो चलिए बैटर के लिए हम लोग इसमें थोड़ा थोड़ा ना दूध मिलाएंगे। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में दूध ऐड नहीं करना है, नहीं तो हमारा जो बैटर है ये बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा और फिर हमारा केक जो है वो अच्छी तरीके से फूलेगा नहीं। तो देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ही हमने इसमें दूध ऐड किया है और अब हमें एकदम स्मूथ सा सिल्की सा बैटर बनाना है। कभी भी आप लोग जब भी कभी केक के लिए बैटर बनाते हैं ना तो वो बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। बैटर बनाने के बाद हमने इसमें वन फोर्थ कप ऑयल डाल दिया है। ऑयल यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा स्मेल वाला जैसे कि सरसों का या मूंगफली का यूज़ नहीं करना है। आप लोग यहाँ पर सनफ्लावर ऑयल या वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसके बाद हाफ टी स्पून हमने इसमें वनीला एसेंस भी डाल दिया है। बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं गाइज, इतना ही ये पतला होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। तो बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें जाएगी बहुत सारी टूटी फ्रूटी। आज हम लोग ये टी टाइम केक बना रहे हैं। अगर आप लोग यहाँ पर मैदे का यूज़ नहीं करना चाहते तो एक कप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, सूजी भी ले सकते हैं। सिर्फ सूजी अगर ले ली है तो आपको उसे दस मिनट तक के लिए भिगोना होगा दूध में।
तो चलिए जो टूटी फ्रूटी है दो तीन चम्मच वो भी हमने इसमें थोड़ी सी मैदा लगा कर डाल दी है। मैदा लगाने से क्या होता है, आपकी टूटी फ्रूटी सारे केक में अच्छी तरह से फैल जाती है। चलिए बैटर तैयार है। अब इसे बहुत टाइम तक साइड में नहीं रखना है, फटाफट से इसे डालना है हमारे टिन में और तीन से चार बार हम लोगों को इसे टैप करना है। इसके ऊपर भी हम लोग थोड़ी सी टूटी फ्रूटी गार्निशिंग के लिए डाल रहे हैं। अगर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, नहीं तो चोको चिप्स वगैरह भी डाल सकते हैं। तो चलिए अब इसे बेक करने के लिए रख देते हैं। तो ये जो बड़ी सी कढ़ाई हमने है वो पाँच मिनट पहले ही गर्म करने के लिए रखी थी। तो बड़ा सा बर्तन आपको रखना है, बड़ा सा पतीला रख सकते हैं, बड़ा पाँच या सात लीटर का कुकर भी रख सकते हैं। तो आज मैंने यहाँ पर ये बड़ी सी कढ़ाई रखी है और ऊपर ना इस तरह से नीचे टिन को नहीं लगेगा ऐसा आपको थोड़ा सा गोल वाला बड़ा सा बर्तन रखना है ताकि जब केक हमारा फूलेगा तो इसे बिल्कुल भी टच नहीं होगा। लो फ्लेम पर हमने इसे थर्टी फाइव मिनट्स तक बेक किया है और थर्टी फाइव मिनट्स के बाद देख सकते हैं गाइज़ हमारा केक कितना बढ़िया सा फूला है। इसका कलर, टेक्सचर और सॉफ्टनेस भी देख सकते हैं। अभी तो ये बहुत ज़्यादा गर्म है। हम सबसे पहले इसे नीचे उतार कर ठंडा होने देते हैं, उसके बाद ही हम लोग इसे डिमोल्ड करेंगे। तो पूरे एक डेढ़ घंटे के बाद ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। चलिए इसे प्लेट में डिमोल्ड कर रहे हैं, निकाल रहे हैं। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से ये निकल कर आता है और इसका कलर भी देख सकते हैं गाइज। क्या कोई इस केक को देखकर कहेगा कि हमने इसे घर पर बनाया है? एकदम बेकरी जैसा, बिना अंडे का है, बिना अवन का है। इतना इजी केक शायद ही कभी किसी ने बनाया होगा। अगर आप लोगों को बेकिंग का शौक़ है, आप घर के बच्चों के लिए केक बनाना चाहते हैं या प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो इस तरह से ये घर की सारी चीज़ों से बना हुआ केक या स्पॉन्ज ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप लोगों को इसका टेस्ट पसंद आएगा। इसका टेक्सचर एकदम रुई जितना ये सॉफ्ट बनता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना गाइज़ कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी है, हमेशा की तरह पसंद आई है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इसी तरह से बहुत से इंटरेस्टिंग से वीडियोज़ हमारे चैनल पर आप लोग अगर देखना चाहते हैं तो DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं इसी तरह से एक नए से वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। अंदर से भी कितना ज़्यादा जालीदार बना है देख सकते हैं। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.